कि आज का हमारा अगला ओडर है जी कोलियो आपरा सबसे पहले कि यह नाम क्यों रखना गया इसके पिछ रीजिन क्या है उसके पीछ जी इसका जो नाम है वो है कोलियो कोलियो मीज शीर या हाड कवरिंग इसके विएर दिए बीटल्स जो सारी जुए जो है और यह सबसे बड़ा गरोप आए दुनिया में सबसे बड़ा गरोप है जो इन से बागरोप है जो इन्सेक्ट का सबसे बड़ा गरोप है लार्जस्ट और आफद इंसेक्ट या आप कहलें के लार्जस्ट नंबर आफ स्पीशी जो है इसी में पाई जाती है इसके रावा जो है हाइमीन आपड़रा में साइंटिस समझते हैं अभी तक है नहीं मगर साइंटिस इंदादा लगा रहे हैं कि वो शेर्थ सबसे बड़ा हो कि उसमें अभी बहुत सारी हैं जो अभी अनएक्स्प्लोड हैं मगर जो अभी गिंटी के साफ़ से अदादों शमार के साफ़ या यह सबसे बड़ा ग्रूप है और इसका नाम इसलिए रखा गया है क तो कि और पिछला विंग हुत है और एक को पता है कि आपको पता है कि इसमें यह बैस आपता राइट एलाइट्रॉन जहां पर आपको करसर नदर आ रहा है यहां भी हम पिल लगाती है तो इसके जब भी आप बॉक्स बनाएए यह मैशा पूछा जाए अब्जेक्टिव आजए तो यहां पर इन बेस आप राइट एलेट्रॉन या आपने विंग इसको फेंग लगानी है जो हैं गरी पर की सबसे पहले हम दैक्रिक्रिक्स न जो हैं हैं इसके मुछ्टलिक पार्ण दो हैं माउथ पार्ट हैं नाम भी है वह लाइटरा मीन उते हैं दोनों और यह विए जो दूसरी किसम है वो है जी इसके में दो करणाद के विंग पाई जाते हैं जो इसको हम तीन कैटेगरी में डिवाइड करते हैं तो इसको जो है या तीन क्षाबर केंदर गरोग इसको विवाइड करते हैं उस में से जो सबसे पहले है Chicago आभी में हैं ने से तैंड है को टी सरा सब आज आर्पा स्थिमेटर अर्पोस थी है तो इनके और पडी स्थिक्श कुछ मैंने आपको interesante सबसे पहले हैं कि नोटो फ्लियूरल सुचर इस एपसेंट और इनकंप्लीट यानि के अंदर यह नोटो फ्लियूरल सुचर होती है वह होती क्या है तो इसकी आप डेफिनेशन लिख रही है यह उपर जो लिखी भी होई है यह मैंने आपको ग्रोप के लिए यह मैंशन की होई है आज सुचर आप लेख लें चाहिए अपने ना मैनुवल के ऊपर यह कॉपी लेखने बाद में आप लेखने जिएगा उसमें है आज सुचर बिट्वीन दा नोटों एंड़ प्लियूरल सेकलाइट्स यानि कि जो नोट प्लियूरल सेकलाइट्स होती है उसको हम क्या कहते है नोटो प्लियूरल सुचर ठीक है इसके लावा एक वार्ड यहां पे आएगा रीपोज क्या नाम है रीपोज रीपोज का क्या मतलब होता है रेस्ट पोजीशन में नहीं जाव इंसेक्ट प्लाई ना करा उसको हम क्या कहते हैं रुका हुआ उसको हम क्या कहेंगे रैस्ट यह इसके मीनिंग है यह आप लेख लें फिर इसके बात यह आपको वह दिखाता हूँ अच्छा इसके अलावा जो है अब सबसे पहले गरेक् यह सबसे पहले दखा दूंगे वह नोटो फुरल सुचर होती क्या है तो यह नोटो फुरॉल सुचर जो है यह एक सेकंड यह रेखेंजी इसके इसके यह मैं आपको तस्वीर भी सेंड कर दूंगा यह देखेंजी यह वाली सुचर है यह उसकी टरगम साइड है यह मेजो और यह उसके दर्मयान में यह निचले पार्ट्स हैं और यह उपर वाली जो टर्गम है तर्गम और जो प्रूरल जो सेकले राइट्स के दर्मयान में जो एक आपको लाइन नुमा सेक्टर नजर आएगा ठीक है एक गुरू जहां पर क्वाइंट आप फूजन होता है यह सु तो प्रूज़ हो रही हूं उसको हम चाहते हैं सुचर और यह है इसको हम एक स्पैसिल नाम देते हैं नोटो प्लूरल सुचर यह डेफिनिशन भी लिखे हुई है यह अभी आपको पिने लिखवाई भी है यह है एक ग्रेक्टर स्टिक्स तो यह है अच्छा दूसरा ग्रे यह है यह अच्छा दूसरा क्या है की भी आ यह है विद आउट तू मीडियल क्रॉस एंड जानें कि इसके जो विन्ग होते हैं उसमें म् टू मीडिया यानि कि आपने देखे हैं यहां गार करें जाके इस के अंदर जो हैं कि ये गौर करें तस्वीर के अंदर इसमें यह मैं अभी आपको शेयर करता हूं यह हमने पड़े यह आपने देखी ए तस्वीर पहले भी देखी है यह आप जो एक विंग बना है अब में में क्या लुए अपने देखी ती जो nodig में पहले काउस्टा सब तरो मीडिया यह मीडिया के बाद आती है और मेडिया 167 कृषग फिसको कहते हैं और इसको कहता है कि यह टू-एम और यह जो क्यूविटस है यह क्योभिटस वन टू की पात नहीं कर रहे कि इसकी दर्मयान और यह टू-एम जो वेन थे आगे ज़िगा फिरागे वन नहीं है दूसरा इसमें यह आप गौह करें जो चल के देखते हैं कि इसके अंदर जो हैं इसमें जो हमारे सब हमारे सब में जो हैं इसने अपर बाद यहां पहीं लिखिए है कि इसका वििन्ग जो है क्या औरवाला पार्ट हुर। विंग का यह और पास्का होते हैं यहें इसबाइन जहां से जुड़ा है और यह औसा असा था साँते जाएं तो यह जो एंडवाला então क्या कहते हैं उऐ और इसी तरीके से आपको बताया था किसी भी इंसेक्ट के अपेंडिजिस को जब आप एक्स्रीज कर रहे हूं तो वो पाट जाव हो तो जोड़ी ओधाया हुए वह जैसे लेग से त्रूड़ी होते हैं तो जो दूर वाला पार्ट है जो बॉड़ी से काफी दूर यहां से तरीके से जुड़ा वार्ट और जहां से जो है वह पायरल वाई है का मतलब क्या है कि लिए से सीदा आता है पिर नीचे की तरफ उसकी बैक साइड को कवर करने के लिए कि अधोड़ा सा कर्भ हुआ हुआ पड़ा सा U क्वाइल्ड हुआ पड़ा है किसी तरीके से कहते हैं कि वो जो इसकी बैक साइड है वहां से इसका विंग जो है वो स्पाइरल हुआ पड़ा है तो इसमें इस सब आर्डर के अंदर ऐसा नहीं होता ठीक है यह फूब है वह आगे चलके जब पढ़ेंगे तो आपको दिखा भ नें कि इसमें नोटोड व्यूर के सिंग क्शे कि अंदर गुए में याजी आप है यह यह इस तरीके की सुट्विक्शर है आप और कर रिखकर यह इंदर्य में यह नंधर आ रही है यह और हम इसक पर राफ़सर पर उर्वर्ध इकिम्तर आप जुए besoot टर कर्या करेक्टर स्टीक्स क्यान है तो क्या क्या ये क्या है ये कि एक तो ये भूब है, दूसरा ये है इसके अंद़ एक और खुबी है, कि हैंड़ कोग्जी के साथ मेटा-लेक्ट के साथ, मेटा स्टर्न किसा तर्नम कहुं 했ी जगा होती है, जो लोएर साइड आफ मेटाथारेक्स और हाइड कोगजी से क्या मतलब है जो सब से पिछली नहीं जो निचली साइड ऑसको क्या कहेंगे के साथ क्या होता है कि कोगजा नहीं कर सकता पर्मानेंटली तौर पे फिक्स हुआ पड़ है जब कि जो दूसरी दो लेग्स है प्रो थारेक्स का कोगजा है या मीजो थारेक्स का कोगजी है वह इम्मुवेबली फिक्स नहीं है मगर इसके अंदर क्या है कि आप उसके कोगजे को दिखने तो कोगजा मूव नहीं कर सकते क्यों कि वह मैटा स्टर्णम के साथ मूवेबली तौर पे ठिक्स हुआ पड़ है और तीसरा करेक्टर स्थी है कि विंग्स आर यूजिली वेद टू मीडिया और क्यूबिटस क्रॉस क्यूबिटस क्या है क्या है क्यूबिटस क्या है तो यह ऩ идет गॉट्विट्रेंश थे पर आपको क्यों कर दो क्यूबिटस था में यह ब्रांच क्या है क्या है क्या है यह मीडिया खर तू एम क्या कहते एक लिए ऐे यह क्या चाहिए यह क्या आप आधि घाए जाती है इसके अंदर शुड़ावा आप आप दूसरे के अंदर पातीते हैं नोटो-फीयृल सुचर पाई जाती और दूसरा ये है कि इसमें एक फरक यहां कि इसे कि यह कर सकते हैं मोव कर सकते हैं इस उमिजो मेटा ती नों के यह जो हमने एडी फेका में पढ़ा था किसे जो हाइंड कोगजा हैं हाइंड लैक्ट कोगजा हैं वो जो हैं मैटस्टर्लम के साथ इम्भूवेवली फिक्स हैं और वो मुव नहीं कर सकते हैं और दूसरा क्या है कि इसमें कहने के विंग में कहता है कि टू एम और क्यूबिटस वेंज हैं वो पाई जाती है और डिस्टल पार्स फाइरली क्वाइल इन रीपोस का मतलब यह है कि उसका जो डिस्टल पार्ट है एंड वाला पार्ट है वो एंड से थोड़ा सा मुड़ा हुआ है थोड़ा सा कर्व हुआ यहां के सुपर फैमिली के देख लें तो उसमें से सबसे पहले आखे सुपर फैमिली है किMarty इडिया केरा वी ओधिया यह इसका नाम है यह आपने पड़ा ता ओ आई डिए आगर यह तो सुपर पेमिली में सबसे पहले करेक्टर्श यह के इन डिने में कितने हैं कि यूजली तो और पर दस सेग्मेंट एंटीने ठीक है और विद थ्री एंड सेग्मेंट प्रोड्यूस्ट और वाइड साइड फार्म लेमिलेट कलब किस तरीके से होता है वह मैं आपको बाता हूं कि यह देखें जी इसके एंटीने जो हैं जो इसकी सुपर फैमली के एंटीन हैं वह आप गोर करें यह देखें इस डायाग्राम में यह मैं रिखें यह सुपर फैमिली इसकेब्स है और पैडिसेंट के ओपर एक दो यह सेग्मेंट क्यों है यह लैमिलेट नहीं है लेमिलेट मीन कि टंग नुमा स्टॉक्च्टर नीपन हुए बलके इससे उपर तीसर तरीके से आप आजें वापस आजें तो आप दूसरे सब आडर में आप देखें इसका एक रेक्टर सिक्ट लोग बॉड़ी इस यूजली स्टाउट बॉड़ी आप में आप और स्टाउट बॉड़ी होता किए तब से पहले आप गवाउट वाड़ी होते हैं कि जोग़ोथे टांध उसक फद्रमी नोगक्त एंश यह जो है आगे चलके मैं भी आपको दिखाता हूं यह दो तरह की बीटल्स हैं तो यह काफी स्टाउट्स है इनका बॉडी यह तो होगे सुपर फैमिली के करेक्टर स्टिक्स के बाद हम ना साथ साथ देखते हैं दो इसके अंदर सब फैमिली जेयो ट्रॉपडी और दूसरी स्केरव बीडियाज के रबी ओडिया स्की सुपर फैमिली थी उस में उस stat अदेए जो तो कदें कि इता इस लाड़े किसे अठें हम बढ़ते हैं तो यह मैं आपको तका था हूं कि continent सब्सक्राइब और दूसरा इसमें कर्रेक्टिस्टिक है कि अब्डॉमिनल स्पाइरिकल आर प्रेजेंट इसके सारे कि सारे जो ना तो बिल्क नीची ना उपर हैं बलके कहां भी हैं जो लेटरल साइड है ना उसके सारे कि सारे जो इसके स्पायरिकल मजूद हैं वह लेटरल साइड पे जिसके साइड कहते हैं या तोड़ी सी ये इसको ड्रा करने की कोशिश थी थोड़ी सी वह आप पो तखाथा हम यूब कैसे मजूदे ये रेखें जी योट्रॉपर्टी फैमली नदर आरी ये य सब्सक्राइब करेक्टर स्क्राइब करेक्टर साइड है और यह क्या इसका अब्डॉमन है यह जो साइडों पर आपको सारे नजर आ क्झार चैंकई पर अंदे रावा से को काइब करेक्टर स्कारेक्टर स्क्राइब करेक्टर स्क्राइब पाई जाते हैं तो इसके अंदर क्रेक्टर स्टिक्स क्या है कि इसके अंदर एट टैन सेग्मेंटेड इसका जो बौटी है इसके इसके अंदर डंग बिटल्स कारब बिटल्स कौक्चाफर बिटल्स निचली साइड पर ऊपर पाएजाती हैं बॉडी के निचली साइड पहलं में पाए जाएंगे और कुछ निचली साइड पे जिसको निचली साइड साइड कहते हैं। उस साइड पहले ये तो यह तस्वीर आ गगी है। अब आपको डूसरी जो हैं जो एक रेक्टर स्टेक्स हैं यह देखें जी दूसरा वलके इदर इसमें नीचे वाला यह इसमें से हैर शाय तो स्वीर कट गई अच्छा इसे एंटीना देखने यह मैं आपको दुबारा सेंड का देता हूं तो स्वीर के एंटीना जो है इसमें एक तो 10 सेग्मेंटेट है मगर इदर स्वीर का पुछ जो हैं यहां पर डायाग्राम करते हूं आपको तुबारा सेंड कर देता है उसमें किया कि इसी तरीके से प्लियूरल मेम्रें में और कुछ जो हैं वो वेंट्रल साइड के उपर दॉरसल साइड के उपर मजूद हैं या जिन पर तरनाइट्स भी क इसमें यह दोनों बीटल कौंस ही पाई जाती है वो बीटल में आपको दिखा देता हूं कि वो बीटल कौंस ही है वो बीटल में से सबसे पहले यह सारी बीटल में आपको दिखा देता हूं उसमें से आप गौर करें तो यह एक सेकंड जो हैं यह आपको बड़ा का दो तो यह वाली यह देखें बड़ा स्काउस बाड़ी यह क्या है यह गोल मोल सा बाड़ी इस तरीके से मुख्टलिफ रंकों में और यह सैकनों स्पिशी नहीं है और यह आप अंटीने देखें इसके बाटम के उपस के पैडिसल और दो तीन सेगमेंट नीचे से क्या है कि वह एक तरफ रहा है वो टंग नुमास सक्षे तकलाता है इसकों क्या कहते हैं जो लेमलेट इंटीने यह आप गवार करें आप आपको यहां पर भी इंटीने नजर आ रहे ही यह ब्लै कलर की बड़ी सारी है तुबली सी मोटी ताजी और इसका बाड़ी देखें इस तरह के बा और उपर वाले सेग्मेंट क्या है और एक तरफ जो है तरफ नुमास सब्सक्राइब करते हैं अब इसके अलावा यह देखें यह दो बड़ी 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 से बीटल नजर आई और गोल मोलों आप आँके मांद करके कह रहें यह दोर बीटल आगे उसकी स्पीशीज है सब्सक्राइब करते हैं यह मैं कह रहा हूं कि यह देखें जो डंग बीटल ना डंग बीटल की निशानी है कि यह इसके हैड की उपर इस तरीके से आपको बार नुमास सिंगल नुमास स्ब्सक्राइब जब गाये को कोई को बर करती है तो यह बनाते है जोट चोटी बॉल से बनाते बॉल मुझा सट इस दिर आम लिए खरेंगे उस कोई करेंगे जैए यह बी देखें जिए यह बी little है अगनी स्क्राइबीटी फैमली का मैं फरक थोटा सा आपको दिखाऊंगा और पींग वो यह चोटी बड़ी बी यह चोटी बीटल है वगर आपको इसी तरीके से नजर आएंगी अच्छा यह फैमिली देखें जी यह बी स्काउट बॉड़ी है मगर आप देखें तुमें यह बॉड़ी थोड़ा सा लंबा नजर आ रहा है आपको ओल से इलोंगेड इसका बॉड़ी इसके बॉड़ी जुह है उसमें थोड़ा तांग बॉड़ी था चोटा बॉड़ी था इसमें बॉड़ी क्या है तो आपको फट्वड़ासा नदर आ रहा था यह आप उपर जी दिदिस राई देखें बहुत ज्यादा लंबा बॉड़ी नदर नहीं इसका मगर इन में आप वार करें यह देखिए जो स्कैरबिटी फैमिली है कि यह जो है इनके आपको थोड़ा सा लंबा बॉड़ी नजर आएगा ठीक है और यह देखें यह है जी डंग बिटल क्या का रही है यह गोली बना रही है डंग रोलर भी से कहते हैं यह चोटा सा डंग ते गोबर ते अपन लिखा हुआ था क्रेक्टर स्टिक्स में यह ओवल से लॉंगेट बॉड़ी आपका इसका यह थोड़ा सा लंबा बॉड़ी उसमें थोड़ा चोटा बॉड़ी होता है यह देखें यह यह जो आपको साइड पे नजर आ रहे हैं यह देखें जी यह बुफ्तले बीट बीटल भी होती है लॉंग हॉर्ण रैक वो दूसरी है यह ज्यादा तार बीटल जो है अफ्रीकन या मलेशियन कंट्री के अंदर बड़ी बड़ी बीटल मिलती हूं यह लड़ती भी है इनको लड़ान ना इसके से पंजाब में आपने देखें कि वेले वेले लोग ना यह अब इसमें यह देखें जाये … जायदा ही लंबे-लंबे यह आं नजर आ रहे हैं लॉरे की लड़ान में यह अ मुश्र Kund dois और यह दिख हैं बैदे बीटल हैं मुशलिघ हैं मुशलिी हैं मुशलिट क低लर बीच तौ अ हैं गार्वान गॉम्श्र बड़ी जो इंसेक्ट होता है वो अभी एलिफंट बिटल है इसी से जो बिलॉंग करते हैं यह आप देखें यह बीच में यह त्राइंगुलर नमाज करते हैं यह सारे जो हैं यह कौन सी बिटल है अच्छा यह मैंने आपको लारवे बताया थे तो आप जेन में याद रख ल पर क्टेंगे ब armas तक ने तक करेंगे यह एकारण साइब ने तस्वीर में आपको दोबारह करतां आ तो आपने अपने लिखने हैं उसके उपर नोट बुक के उपर या आपने प्रैक्टिकल की इसी के मेंने पेज़ के लिखने हैं तो वह आपको दुबारा सेंड कर देता हूं यहां तक कोई बात है तो आप डिसकास कर लें क्योंकि यह क्रास ताइम भी आल्मूस्त हो जिए य है तो एग भाद को ईत्यों के लोग्य कि वेया हैं